दोस्तों, यह कहानी है एक डायन की आत्मा की और एक तांत्रिक की, जो झाड़ फूक किया करता था। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाल वाला बटन दबाएं। फ्री है, पैसे नहीं लगते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिएगा। कहानी एक गांव की है और सच्ची कहानी है। मोहन झाड़ फूक का काम किया करता था। लोग उसे तांत्रिक बुलाते थे। गांव में अगर किसी के पास भूत बाधा हो, डायन की बाधा हो, अगर किसी ने काली विद्या किया हो तो लोग मोहन को ही बुलाते थे। मोहन बड़े खुशी खुशी सबके घर जाया करता था। मोहन की एक लड़की थी सुहानी, छह साल की लड़की थी, काफी चंचल थी। लोग उसे काफी प्यार करते थे। भूत, डायन, प्रेत, इन सब बारों में सुहानी सुहानी को कोई जानकारी नहीं थी। बच्ची थी, कुछ नहीं जानती थी। मोहन जब भी कहीं जाता था झाड़ फूक करने के लिए और घर आता था तो अपने साथ कुछ न कुछ खाने के लिए लेकर आता था। सुहानी बहुत खुश होती थी। उस रात मोहन अपने साथ कुछ लेकर आया सुहानी के लिए, पर वह चॉकलेट नहीं था, कोई मिठाई नहीं थी, बल्कि एक डायन की आत्मा थी, एक काली डायन। मोहन किसी के यहां झाड़ फूक करने गया हुआ था। रास्ते में उसे एक डायन ने देख लिया और समझ लिया कि यह एक कोई तांत्रिक है और यह शक्तिशाली डायन की आत्मा थी और डायन उसके पीछे चल दी। वह जानती थी कि मोहन के साथ कोई ना कोई फायदा उसे जरूर होगा। जब घर आकर वह देखती है कि मोहन की एक लड़की छह साल की है तो उसे खूब पसंद करती है। वो समझ जाती है कि इसका शरीर इसके लिए काफी अच्छा रहेगा। मोहन को देख मोहन की लड़की सुहानी काफी खुश होती है और उसकी गोद में चढ़ जाती है। मोहन भी उसे काफी प्यार करता है, पर वह नहीं जानता है कि अब उसके साथ बहुत बुरा होने वाला है। मोहन आराम से सो जाता है। रात में वो आत्मा, वो काली डायन सुहानी के शरीर पर अपना बस कर लेती है और उसे अपने काबू में कर लेती है। सुबह मोहन उठता है, सुहानी के पूरे शरीर में कुछ बदलावट दिखाई देती है। मोहन को समझते देर नहीं लगता कि उसके साथ कुछ बुरा हो गया है, कोई बुरी आत्मा उसके शरीर में वास कर गई है और वह उसे अब परेशान करेगी। मोहन सब समझ जाता है, पर वह बेबस रहता है, कुछ नहीं कर सकता।
वह अपनी देवी को अपने ऊपर बुलाता है। गांव में जो तांत्रिक होते हैं वह देवी की उपासना करते हैं, भूतों की उपासना करते हैं, प्रेतों की उपासना करते हैं, वह देवी की उपासना भी करते हैं। उसने अपनी देवी को प्रकट किया, अपने शरीर पर देवी को बुलाया। देवी मोहन के शरीर पर आकर खेलने लगी, कूदने लगी, चिल्लाने लगी। अब सुहानी भी दहाड़े मारने लगी, चिल्लाने लगी। गांव वाले एकत्रित हो गए, जमा हो गए। अब सब लोग तमाशा देख रहे थे। छह साल की बच्ची दहाड़े मार रही है, मोहन भी दहाड़े मार रहा है, चिल्ला रहा है, मंत्र बुदबुदा रहा है। देवी प्रकट है, आग की बत्ती को अपने मुंह में निकल जा रहा है और कह रहा है, छोड़ दे इस बच्ची को, वरना तेरे साथ बुरा होगा, तुझे नर्क में जलाया जाएगा। पर वह डायन मानने को तैयार नहीं थी। उसे तो वो छोटी बच्ची बहुत पसंद आ गई थी, पर वह जानती थी कि इसके साथ कुछ न कुछ बुरा होगा। कई सारे मंत्र पढ़ने के बाद गांव वाले हाथ जोड़कर खड़े देख रहे थे कि आखिर क्या घटनाएं घटने वाली है। डायन और देवी के बीच ठन चुकी थी, पर धीरे धीरे मामला शांत होते दिखा। अब डायन पर देवी हावी हो चुकी थी, उसे पूरे बस में कर चुकी थी। अब सुहानी शांत हो गई थी, बैठ गई थी, कुछ कर नहीं पा रही थी, हिल नहीं पा रही थी। तब मोहन ने उसे हाथों में पकड़कर उसके कान में कुछ मंत्र बुदबुदाए। सुहानी बेहोश होकर गिर गई। मोहन के शरीर से भी देवी निकल चुकी थी। मोहन ने उसे गोद में उठाया और सब लोगों से कहा, अब यह ठीक है, आप लोग जा सकते हैं, चिंता की कोई बात नहीं है। देवी ने सब ठीक कर दिया। ये मेरी कुल देवी है, ये मेरे ऊपर कुछ नहीं होने देगी। कोई डायन, कोई काली शक्ति मेरा कुछ नहीं कर सकती, मेरे बच्चे का कुछ नहीं कर सकती। लोग अपने अपने घर को चले गए। यह सच्ची घटना पर आधारित गांव की कहानी है। गांव में तांत्रिक ओझा हुआ करते हैं। यह भी एक तांत्रिक की सच्ची घटना पर आधारित कहानी है जो लोगों ने अप, अपने आंखों से देखा और हमें सुनाई, हमने आपको सुनाया। कहानी कैसी लगी? वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करिए, मित्रों से भी करवाइए, इसे शेयर करिए और लोग मेरी कहानी को सुन सके और लोग मेरे चैनल को देख सके। मैं आपके लिए लाइव स्ट्रीमिंग करूंगा रात के बारह बजे, ऐसी जगह जहां कोई भी जाना नहीं चाहता, जहां कोई भी जाकर वीडियो शूट नहीं करना चाहता। मैं ऐसी जगह जाऊंगा, आप जो कहेंगे वह किया जाएगा इस चैनल पे। तब तक के लिए चलते हैं।